हेलो एंड वेलकम बेक्ट वोड चैनल कुटूप के क्लासिद आगे एक न्यू वीडियो ले करके और आज की जो वीडियो है इसमें करने अपना लास्ट क्वेशन है यानि एक्ससाइज 1.6 का लास्ट क्वेशन क्वेशन नमर थ्री उसको करेंगे इस वीडियो में सॉल्व य क्वेशन चाहिए चैप्टर फॉस्ट का सब मिलेगा तो बने टाम भी बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ तो दो किया क्या इसमें सिंप्लिफाइग करना है किसको देरा का हमारा टू की पावर है टू अपॉन थ्री इंटू की पावर है वन अपॉन फाइफ इसको करना टू करना है करते हैं इक्वेशन और ही है के अगर बेस सेम हो तो पावर आपास में एड हो जाते यहां हमें वेक्वेशन ने हमारी यह a की पावर मानलो m into a की पावर मानलो n यह है अगर ऐसा हो तो कुछ ही यह आ जाता हमारी equation ठीक है a की पावर हो जाती है m प्लस n यह हो जाता हमारी equation में हमारा यह बोलता है ठीक है अब करते हैं इसको solve इसके उपर से आराम बहुत सिंपली solve हो जाएगा तो देखो यहां पर एक जाए टू तो टू की लिख लेंगे power 2 upon 3 इसको क्या प्लस 1 upon 5 यह कर देंगे हम लोग ठीक है तो अब क्या करते हैं कि जो 2 है यह तो common में आगे हमारा मतलब अब एक है हमारा यह यह वाली यह वाले equation हमारे यहां पर लगेगा ना इसको तो आप इसको देखो हम जो 2 upon 3 plus 1 upon 5 इसको क्या करेंगे अमनों LCM तो तो पर यहां पर लिख लेते हैं सोड़ा बड़े-बड़े में कि खिच-पिच नहीं हो देखने में ठीक है यह से हम लोग करते हैं पर LCM कितना आएगा 15 15 को हम इससे करेंगे कितना 5 3 जा जाता है 5 5 2 जा 10 10 जा प्लस प्लस 5 3 जा 15 जा 3 जा 3 जा 3 जा 3 तो कितना हो गया 13 upon 15 ठीक है तो यानिके अब तो बाइसस कट पीटे तो कुछ होने सकता तो यहां भी हमारी क्या आ गई यानिके 2 की पावर हो गई हमारी 13 upon 15 यह हो गया हमारा आंसर ठीक है फर्स्टफ़ी है हमारा आंसर के तो बड़ते मझें दरोगते हैं हमसे यह विलो सोंड़ कोशन सेकेंट केंद के पोषण के dollar के रहा हमारा वराः ander वान हमापान 3 की power 3 whole power 7 टीक है ठाटे है यहां पर मारा 1 पाउन 3 की power 3 और vilpable चमेंट है ग क्या है देखो अगर हमारा कुछ इस फार्म में हो ठीक है तो यह हमारे क्या हो लिए आम इनस अ यह हो जागा हमारा ठीक है एक्वेशन में हमारे इस ट्राइप का हो जाएगा चला अब इसी बेसे हम लोग करते हैं इसा सॉल्व तो पहले हम इसको कर लेते हैं इधर अधो वन अपन थ्री यह है हमारा ठीक है हम पर यह है गिवन है अब हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं हाँ हाँ है हम वन की पावर आवैंड इस एक उपन थ्रीए पावर थ्री हो थ्री और इसकी पावर सेवन ऐसे लिख सकते हैं लोग ठीक है अब इसको क्या करेंगे बाई देखो कि इसमें हमारे पुरानी परेशन प्रेशन परिपेशन है यहने कि इधने के अंदर देखो थिर के पावर ठी और उसकी पावर सेवन इसमें अगर यह इसीऊपर एम और इसके ओपर एन हो तो आपा में आपके मृने कि एक निया लेख देता हूं पूरा पूर फुल हमारा denominator में दिख रहा है ऐसा हो तो यह के साथ हमारा M और N यह दोनों पावर क्या हो नहीं है आप में multiply हो जाएंगे ठीक है यह हमारा वैसी रहा है कि यह दोनों पावर multiply हो जाएंगे करते हैं इसको तो देखो हो 17 को ऐसी करें तो वन ही रहागा बाई कितना पावर किता है लेकिन वह तो वन ही रहा ना वन का वन अब यहां पर थ्री का थ्री ऐसे तो भाई यह इवह लेक्रेशन लग रहे है तो इसमें क्या होगा multiply तो थ्री के पावर पर क्या जाएगा करेंगे तो क्या हो जागा तो में जागा तो हम इसको लिख सकते हैं क्या थ्री के पावर माइनस 21 कि लिख सकते हैं अबिसक्ते ना भाई तो ओ यह होगा इसका जिसका answer है एक है चाहो तो वाई आप यहांप हमारा answer है अगर कोई कहें कि यह answer नहीं है तो तुमारे यह भी आंसर है अगर लेकिन हमने क्या कि इस व्सक्राइब और एक्स्ट्रा मतलब ordinary चले गए तो आगे मायनस में तो यह भी हमारा सब्सक्राइब ना इसका answer कहला झाएगा ठीक है दोनों यह क्या बोला भाई ने 11 पावर 1 अपान 2 और 11 पावर 1 अपान 4 ठीक है यह है हमारा क्वेस्टन अभी सो करना में simplify करते हैं इसे भी बहुत ही सिंपल है वही तरीका है इसने भी एक एक्वेशन है वही वाली अपनी पुरानी जो कि देखो यह है कि ए अपन ए ऐसे रहे और एम और एन यही है नवाई है एक्वेशन हमारा यही है तो यह हमारा क्रूड़ क्या हो जागा एक पावर एम मैंसे एन यहाने कि यह है हमारा नया एक्वेशन अब इस फॉर्मूला के तौर भी हम लोग करेंगे इसको सॉल्व ठीक है तो करते हैं क्या कब से पहले क्या हमारा यहां पर ए तो एक को लेते हैं हम लोग 11 अब देखो मिनस एन यह कि क्या मिनस एंड आपान टू माइनस वॉन अपन फोर ठीक है पावर यापा सब्सें हों सब्सक्राइट तो कोई चिंता नहीं है तो यहांपे चलो आपके कर लेते हम लोग 11-1 अपोन फूर करने तो तो फोर ठीक है यहां तो यहां आपन फॉर यहां पर इनिके वन अपान फॉर यहां तो यह बहुत है यह आ रहा है इसका अनसर तो यहां यहां पर 11 के पावर कितनी आ गई है 1 अपॉन 4 ठीक है तो यह हो गया हमारा 11 पावर आ गई 1 अपॉन 4 ठीक है यह हो गया हमारा इसका आंसर ठीक है बतेन लास्ट के पावर वन अपॉन 2 इंटू 1 अपॉन 2 ठीक है फोर्त कावर यह यानि लास्ट से पावर वन अपॉन 2 दो यहां पर लेका डॉट धिया है बनाके दॉट को मतलब यह बना मुल्टिप्लाई और एट के पावर वन अपॉन टू ठीक है घबरानों कि डॉट का मतलब क्या है यहां पर तो डॉट का मतलब है मुल्टिप्लाई अगर इसको भी सॉल्व करेंगे इसका अलग इक्वेशन है यह सब को हमें करना पड़ा सब्सक्राइब और 102 अपॉन 5 जा लेकिन इसको और या यह होगा है इसमें हमारा यह है एक इक एंटू बी की पावर एम हमारा कुछ यह है तो अब इसको क्या लिख लेंगे ए बी की होल बावर एम यह भी आपको मुल्टिप्लाइ करते हैं को होल पावर होगे हमारा इसके हिसाब से करेंगे हम लोग इस वाले question को solve है जितने वी इंटू मुल्टिप्लाइ का साइण होल पावर क्या आपनी 1 upon 2 M याने 1 upon 2 टीक है अधोको 870 जा कितना होता है 56 होता है क्या अधो 56 के पावर क्या आगे 1 upon 2 यह क्यों है हमारा यह इसका आंसर आई आप लोग को यह वहली वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो करते लाइक और यहां पर होता है मारा पूरा चैप्टर नंबर 1 कम्प्लीट तो इसमें कोई भी डाउट हो तो आपको कमेंट करके बोल देना कि एड़ रेट कोई भी कोई सानों कुछ भी हो यहां इस वाली आईडी पर आकर क्या आप लोग मैसेज कर देना मैं यहां पर आपको रिप्लाइज जरूर दे दूंगा 110 परसंट रिप्लाइज मिलेगा ठीक है तो मिलते हैं फिर नेक्ट कोई अलग से चैप्टर ले करके